Hello friends, welcome to Unacademy. दोस्तों स्वागत आप सभी का unacademy के इस ugc net के प्लेटफॉर्म पर। दोस्तों जैसा कि दोस्तों आपको बताया गया था कि आपके पेपर फर्स्ट और पेपर सेकंड के लिए डेडिकेटेड क्लासेस जो हैं ये जल्दी स्टार्ट हो जाएंगी और पेपर सेकंड के लिए बहुत सारे सब्जेक्ट की क्लासेस आपके लिए स्टार्ट कर दी गई हैं। और आज आप mukesh sir को यहाँ देखकर बहुत खुश होंगे दोस्तों, क्योंकि आपके लिए पेपर सेकंड commerce की क्लास जो है ये आज आपके लिए लेके आए हैं mukesh sir. तो हम दोस्तों मैं आपसे यही कहना चाहूँगा कि आप लोग अपने जितने भी फ्रेंड्स हैं उन सभी के पास में एक बार शेयर ज़रूर कर दीजिएगा, जो भी आपके commerce से पेपर सेकंड ugc NET के लिए तैयारी कर रहे हैं। दोस्तों एक बेहतरीन ढंग से आपके लिए रेगुलर क्लास जो है ये दोस्तों आने वाली है और बिल्कुल डेडिकेटेड रूप से आपको mukesh sir ये कोर्स जो है ये कवर करवाने वाले हैं। क्या कहेंगे mukesh sir आप?
हेलो दोस्तों, सबसे पहले तो अपन बात करेंगे यहाँ पर आज commerce को लेकर। Commerce के जो टॉपिक्स है उसका जो कोर्स रहेगा दोस्तों, मैं आपसे एक वादा करना चाहूँगा कि इस कोर्स को हम लोग जो आज से शुरू कर रहे हैं, यानी 2 मार्च से अपन जो शुरू कर रहे हैं, ये कोर्स लगभग कंप्लीट होगा आपका अक्टूबर तक दोस्तों, क्योंकि commerce का कोर्स है, सबसे बड़ा कोर्स है, लेंथी कोर्स है।
काफ़ी लेंदी कोर्स है, बिल्कुल ठीक है,
तो इसके लिए आपको जो जून में आपका जो एग्जाम होने वाला है दोस्तों, वो तो preparation करना ही करना है, और खासकर जो दिसंबर में एग्जाम होगा उसके लिए उससे पहले मैं आपका पूरा कंप्लीट कोर्स करा दूंगा, उसके बाद सारे क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएंगे। इसीलिए दोस्तों मैं सबसे पहले आपको ये कमिटमेंट करूंगा कि ये जो commerce के जो स्टूडेंट्स है, सबसे पहले परमिट मैं ये करना चाहूँगा, commerce का कोई भी बैच commerce का कोई चलाता ही नहीं, ना ऑफलाइन चलाता है ना ऑनलाइन चलाता है, और पूरा मतलब सिस्टमेटिकल तरीके से कोई नहीं चलाता।
बिल्कुल सर,
तो दोस्तों इस क्लास के माध्यम से डेली आपको रात को 8 बजे मैं आपको डेली 1 घंटा commerce का सब्जेक्ट कंप्लीट कराऊंगा। ये कोर्स आपके कहाँ कहाँ काम आएगा ये भी देखिए, आपके net के एग्जाम में भी काम आएगा दोस्तों, ग्रेड फर्स्ट के commerce के पेपर में भी काम आएगा, जूनियर अकाउंटेंट में भी काम आएगा, और दोस्तों कॉलेज लेक्चरर में भी काम आएगा। ये कई एग्जामों में काम आएगा। Commerce को लेकर कई बात दोस्तों बच्चों के मन में रहती है। सबसे पहले बताना चाहूँगा कि रीट के अंदर commerce वालों को लिया नहीं जा रहा, तो commerce वालों के बेचारों का कोई रास्ता बचता ही नहीं है।
बिल्कुल।
तो commerce वालों के लिए एक तो net का पेपर हो जाए क्लियर, जिससे कोई भी कॉलेज लेक्चर, लेक्चरर की भर्ती में एग्जाम दे सके, फर्स्ट ग्रेड का हो जाएगा, जूनियर अकाउंटेंट हो जाएगा।
कॉलेज,
तो दोस्तों सिस्टमेटिकल तरीके से अपन पढ़ेंगे। सबसे पहले आज के टॉपिक में मैं आपको कल टॉपिक्स बताऊंगा कि इस पेपर में क्या-क्या आता है, कैसे कैसे आता है, अपन को कैसे पढ़ना है। यानी दोस्तों ये समझ लीजिए आज से पहले लेसन प्लान चलेगा, आज आपको लेसन प्लान बताऊंगा और डेली एक एक टॉपिक वाइज आपको कराता जाऊंगा और commerce का पूरा कोर्स 10 की 10 यूनिट आपको कंप्लीट करा दूंगा।
बिल्कुल सर, कंटिन्यू कीजिए आप। और सभी बच्चों से एक बार मैं फिर रिक्वेस्ट करता हूं कि आप इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर कर दीजिएगा और एक बेहतरीन ढंग से आप लोगों को क्लास ये मिलने वाली है, रेगुलर, रेगुलर मिलने वाली है। Okay sir, Mukesh sir, thank you.
Okay, thank you.
चलो आज से शुरू करते हैं अपन दोस्तों टॉपिक्स के बारे में। तो आज से दोस्तों बहुत से लोगों को मैं कुछ बातें बताना चाहूँगा कि अभी मैं कल या परसों से दोस्तों वेनेसडे से रीट का भी तैयारी कराऊंगा। रीट में जो एनवायरनमेंट को लेकर, साइकोलॉजी को लेकर बहुत सारे सब्जेक्ट है, उनकी मैं तैयारी कराता रहूँगा। तो दोस्तों जितना मेरे को टाइम मिलेगा, बहुत दिनों के बाद मैं लाइव आया हूँ दोस्तों unacademy प्लेटफॉर्म पे। दोस्तों बहुत पहले से चर्चा चल रही थी, मेरे को आना था और मेरे को Commerce subject पढ़ाना था। इसका कारण ये था दोस्तों, मैंने देखा कि हमारे Commerce के जो विद्यार्थी है उनको बहुत सी प्रॉब्लम्स रहती है, उनको लाइफ में मतलब कई बार दोस्तों Commerce में बहुत से कम चैनल्स होते हैं, Commerce की कोर्स कम कराते हैं, Commerce का पूरा सिस्टमेटिकल तरह से कोर्स कोई नहीं कराता। तो दोस्तों आप लोग जितने भी Commerce के विद्यार्थी मेरे को देख रहे हैं, इस वीडियो को आप शेयर करना। और दोस्तों जितने भी आप Commerce की जो तैयारी करने वाले दोस्तों, अभी ग्रेड फर्स्ट की वैकेंसी आने वाली दोस्तों, अभी ग्रेड फर्स्ट में बहुत बड़ा अचीवमेंट हुआ था, बहुत से क्वेश्चन मेरे पढ़ाए हुए थे। और अब दोस्तों इस चैनल के माध्यम से आपको मैं Commerce की सारी तैयारी ऑनलाइन ऐसे करा दूंगा, उसके बाद आपको कोई प्रॉब्लम्स नहीं आएगी। क्लियर मित्रों? सबसे पहले मैं आपके सामने दोस्तों <clears throat> वेरी गुड इवनिंग सभी को। सबसे पहले आप शेयर कीजिए दोस्तों। शेयर करने का मतलब है, जैसे मैं, मैं मानता हूं कि Commerce के स्टूडेंट कम होते हैं दोस्तों। अच्छा मैं इसके बारे में बता दूं दोस्तों, ये वीडियो जो है ना वो केवल और केवल Commerce के विद्यार्थियों के लिए है, Commerce की जो net की तैयारी करे उन्हीं के लिए। तो मित्रों मैं सबसे पहले अपन बात करें कि net की जो एग्जाम की जो तुम तैयारी करने वाले हो, जो विद्यार्थी net की तैयारी कर रहे हैं, मैं आपको पहले क्लियर कर दूँ, net की जो तैयारी आप कर रहे हो, नेशनल एलिजिबिलिटी टेस्ट की जो तैयारी कर रहे हो, इसका कोर्स जो कंप्लीट होगा दोस्तों वो लगभग मार्च छः महीने का कोर्स रहेगा। क्लियर मित्रों? क्योंकि डेली अगर अपन एक दो घंटे भी पढ़ेंगे दोस्तों छः महीने लगते हैं, क्योंकि बहुत बड़ा कोर्स है। इसमें आपका eleven twelfth, graduation and post graduation सात सालों की तैयारी रहती है दोस्तों। इसलिए मैं आपको थोड़ा समय मांगूंगा और सिस्टमेटिकल तरह से आपको कराता रहूंगा। क्लियर मित्रों? सभी को करंट अफेयर्स भी करा दो, बिल्कुल रमेश चौधरी मैं करंट अफेयर्स भी करा दूंगा। मेरे को पता है दोस्तों अभी ग्रेड फर्स्ट की है तो इसके बारे में ठीक है। नहीं नहीं दोस्तों, बलवीर सिंह जी कहना चाह रहे हैं इसकी फीस कितनी? कोई फीस नहीं दोस्तों, कोई फीस नहीं, सब फ्री ऑफ कॉस्ट है, सब फ्री पढ़ना आपको, कोई फीस, कोई पैसे देने की आवश्यकता नहीं है, सब आराम से फ्री पढ़िए, आराम से मस्त होकर पढ़ाई करिए, कहीं कोई प्रॉब्लम्स नहीं है, ठीक है, कोई पैसे वैसे नहीं है, आप तो केवल पढ़ाई पे ध्यान दीजिए, अपना ध्यान फोकस पढ़ाई पे कीजिए, कोई प्रॉब्लम्स हो प्रॉब्लम्स को शेयर कीजिए, कहीं पर भी कोई डाउट आप मेरे को डाउट क्लियर करते रहना, मैं आपको सारी बातें बताता रहूँगा। क्लियर मित्रों? आपको मैं सारे अपने फेसबुक पेज के माध्यम से या हर चीज़ के बारे में आपको बताता रहूँगा। अब देखिए दोस्तों, सबसे पहले मैं net की बात करूं, नेशनल एलिजिबिलिटी टेस्ट, जिसमें अपन Commerce की बात करें दोस्तों, Commerce को लेकर मैं बात करना चाहूंगा, Commerce को लेकर बात करना चाहूंगा। <clears throat> क्लियर? तो Commerce के बारे में दोस्तों सबसे पहले आपको बताया दोस्तों, सेकंड पेपर में टोटल 100 क्वेश्चंस रहते हैं। कितने क्वेश्चंस रहते हैं दोस्तों? 100 क्वेश्चंस रहते हैं। ओके, प्रत्येक क्वेश्चन 2 नंबर का रहता है। इसका मतलब दोस्तों ये 200 नंबर का पेपर आपका रहता है, जो प्रत्येक विद्यार्थियों को 2 घंटे के अंदर पूरा करना होता है। ऑनलाइन पेपर्स होता है, इसलिए कहीं कोई टेंशन नहीं है दोस्तों, मैं आपको सारे पेपर्स वगैरह सोल्व करा दूंगा। क्लियर? आगे सबसे पहले जितने विद्यार्थी है आप लोग सब लोग लाइव जुड़ जाइए। और Commerce वाले स्टूडेंट, Commerce वालों के लिए दोस्तों बहुत बड़ा धमाका है। Commerce का मैं ऐसा कोर्स करा दूंगा दोस्तों जैसे कि आपको ऑफलाइन के अंदर बैठ के आप पढ़ रहे होते हैं। क्लियर? देखिए मित्रों, इसके अंदर यूनिट नंबर 1, मैं पहले यूनिट से बात करता हूँ। यूनिट नंबर 1, इसके अंदर दोस्तों टोटल मिला के 10 यूनिट्स होती है दोस्तों। कितने यूनिट्स होती है? 10।
यानी Commerce के अंदर टोटल 10 यूनिट रहती है, प्रत्येक यूनिट से 10 क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं दोस्तों। यूनिट नंबर 1 के बारे में बताऊं दोस्तों, यूनिट नंबर 1 है व्यावसायिक वातावरण। दोस्तों यूनिट नंबर 1 जो है वो आपकी है व्यावसायिक वातावरण, व्यावसायिक वातावरण यानी बिजनेस एनवायरनमेंट से संबंधित यूनिट है व्यावसायिक वातावरण दोस्तों, व्यावसायिक वातावरण एवं अंतर्राष्ट्रीय संस्था है दोस्तों। व्यवसायिक वातावरण एवं अंतर्राष्ट्रीय व्यवसाय से संबंधित ये यूनिट है दोस्तों। इसमें विद्यार्थियों को ये बताया जाता है दोस्तों, ये इकोनॉमिक्स से संबंधित है, जिसमें विद्यार्थियों को बताया जाता है कि व्यवसाय का वातावरण कैसा है और अंतर्राष्ट्रीय वातावरण कैसा है, या अंतर्राष्ट्रीय व्यवसाय के बारे में बात करूँ दोस्तों, अंतर्राष्ट्रीय व्यवसाय को लेकर अगर मैं बात करना बढ़ना चाहूँ यहाँ पे, तो अंतर्राष्ट्रीय व्यवसाय को लेकर यहाँ पे चर्चा अपन करेंगे। क्लियर मित्रों? तो यहाँ पर जाएगा अंतर्राष्ट्रीय व्यवसाय, इंटरनेशनल ट्रेड को लेकर बात की जाती है। ये यूनिट नंबर 1 है। यूनिट नंबर 1 जिसका नाम है व्यावसायिक वातावरण एवं अंतर्राष्ट्रीय व्यवसाय। इस यूनिट में होता क्या है पहले ये बताता हूँ दोस्तों। इस यूनिट के अंदर क्या होता है कि एजुके बिजनेस एनवायरनमेंट कैसा होता है, व्यवसाय क्या होता है, वातावरण क्या होता है और इंटरनेशनल बिजनेस क्या होता है, जिसमें आईएमएफ के बारे में दोस्तों अपन बात करेंगे या वर्ल्ड बैंक के बारे में बात करेंगे, इंटरनेशनल इश्यूज के बारे में बात करेंगे, जो आरएस मेंस के अंदर भी टॉपिक पूछे जाते हैं। क्लियर? चलो आगे देखता हूँ दोस्तों। आगे मैं बताना चाहूंगा इसके यूनिट नंबर 2। आप लोग पहले अपने कॉपी में नोट कर लेना दोस्तों। आज से आपकी क्लासेस शुरू है। आज मैं इंट्रोडक्शन लूंगा दोस्तों, इंट्रोडक्शन में सारी बातें आपको बताता जाऊंगा। Clear? Second unit, second unit क्या होती है ये भी देख लीजिए। सेकंड यूनिट आपकी आती है दोस्तों इलेवन ट्वेल्थ की अकाउंटेंसी को लेकर। सेकंड यूनिट का नाम है लेखांकन एवं अंकेक्षण को लेकर दोस्तों। इसमें विद्यार्थियों को लेखांकन, ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ये ग्रेड फर्स्ट के लिए भी इंपॉर्टेंट है और जूनियर अकाउंटेंट के लिए भी। लेखांकन एवं अंकेक्षण यानी अकाउंटिंग एवं ऑडिटिंग से संबंधित ये है, अकाउंटिंग एवं ऑडिटिंग से संबंधित है, लेखांकन एवं अंकेक्षण से संबंधित यूनिट नंबर 2 आती है। ठीक है, तो यूनिट नंबर 1 व्यावसायिक वातावरण क्या है और यूनिट नंबर 2 है लेखांकन एवं अंकेक्षण के बारे में। क्लियर सभी को? बिल्कुल फर्स्ट पे कल्पना जी मैं फर्स्ट पेपर भी करा दूंगा। क्लियर? सबसे पहले आप Commerce वाला ध्यान से देखिए, Commerce की net की तैयारी कीजिए। ठीक है, आगे बिल्कुल अशोक जी net का, net का पूरा कोर्स कंप्लीट हो जाएगा, कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं है। यूनिट नंबर 3 दोस्तों, यूनिट नंबर 3 आप नोट कर सकते हो कि आपके यूनिट नंबर 3 जो है वो किससे संबंधित दोस्तों। यूनिट नंबर 3 है आपके दोस्तों व्यावसायिक, व्यावसायिक अर्थशास्त्र से संबंधित दोस्तों, व्यावसायिक अर्थशास्त्र से संबंधित। इसमें दोस्तों माइक्रो और मैक्रो दोनों तरह की इकोनॉमिक आती है, माइक्रो भी आती है और मैक्रो भी आती है, दोनों तरह की अर्थशास्त्र को इसमें शामिल किया जाता है। माइक्रो और मैक्रो दोनों प्रकार के अर्थशास्त्र को इसमें शामिल किया जाता है। यानी दोस्तों इसमें डिमांड्स, सप्लाई, यूटिलिटी, इसके अलावा कॉस्टिंग, रेवेन्यूज वगैरह, ऐसे लगान का सिद्धांत, रिकार्डो का सिद्धांत, ऐसे बहुत से सिद्धांतों के बारे में बात करेंगे। यानी माइक्रो और मैक्रो दोनों में रहेगी। क्लियर? फिर बात करा जाए यूनिट नंबर 4 दोस्तों, यूनिट नंबर 4 की मैं बात करना चाहूंगा। यूनिट नंबर 4, यूनिट नंबर 4 जो है वो आपकी दोस्तों रहती है व्यावसायिक वित्त से संबंधित दोस्तों, व्यावसायिक वित्त से संबंधित, क्योंकि सिंपल सी बात है दोस्तों, व्यवसाय, व्यवसाय वित्त से संबंधित कि जो अपन बिजनेस चलाते हैं उस बिजनेस को चलाने के लिए जो वित्त होता है, क्योंकि डॉक्टर सो दोस्त मैं बताऊं, मार्शल जो था, मार्शल ने कहा था वित्त वह दूरी होती है जिसके चारों ओर सारी अर्थव्यवस्था चक्कर लगाती है, यानी बिना वित्त के व्यवसाय चलाना संभव नहीं होता। तो दोस्तों इस यूनिट में आपको ये बताऊंगा कि व्यवसाय के अंदर कौन सा वित्त होता है, उसमें अल्पकालीन वित्त के स्रोत कौन से होते हैं और दीर्घकालीन वित्त के स्रोत कौन से होते हैं, ये आपको इस टॉपिक के माध्यम से बताऊंगा। यानी अल्पकालीन वित्त के स्रोतों में किन किन को शामिल किया गया और दीर्घकालीन वित्त के स्रोतों में किन किन को शामिल किया गया, ये आपको बताया जाएगा यूनिट नंबर चार में। यूनिट नंबर चार इसलिए भी इंपॉर्टेंट दोस्तों, ये टॉपिक आपके रीट के एग्जाम में भी काम आएगा और इसके अलावा दोस्तों रीट सेकंड लेवल में भी काम आता है, इसके अलावा ये ज्योग्राफी में भी काम आता है, इसके अलावा ग्रेड फर्स्ट में भी काम आता है। ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट। कुछ टॉपिक ऐसे रहेंगे जो आपके प्रत्येक कंपटीशन एग्जाम में काम आएंगे। यहां पर बता दूं व्यावसायिक वित्त, व्यावसायिक वित्त का मतलब होता है दोस्तों बिजनेस फाइनेंस, यानी व्यवसाय को चलाने के लिए पैसा कहां से आता है, उसमें अल्पकालीन वित्त के स्रोत कौन से होते हैं और दीर्घकालीन वित्त के स्रोत कौन से होते हैं, इसके बारे में पर बात यहां पर करते हैं। ठीक है, अगर <clears throat> गौरांग जी कहना चाहिए हाय दोस्तों, मैं आज से ही आया हूँ, आज से पढ़ाने आया हूँ, तो इसलिए सब कुछ करा दूंगा। जो मैंने कमिटमेंट करे वो पूरे कमिटमेंट पूरे हो जाएंगे। क्लियर? आज से मैं केवल ये कमिटमेंट कर रहा हूँ दोस्तों, मैं नोट कर रहा हूँ, Commerce वाले विद्यार्थियों के लिए net का पूरा पेपर कराऊंगा, वो आपका मार्च से चलेगा दोस्तों, अगस्त सितंबर तक, सितंबर तक चलेगा, मैं आपको पहले कह देता हूँ। क्यों मित्रों, क्योंकि बहुत बड़ा कोर्स है, इस टॉपिक को मैं ऐसे पढ़ाऊंगा जैसे आप ऑफलाइन पढ़ रहे हो, इसीलिए आप लोग पहले आज इंट्रो आज इंट्रोडक्टिव पार्ट है, आज केवल मैं आपको ये बताऊंगा कि कौन से यूनिट में कितने क्वेश्चन आते हैं और net का एग्जाम कैसे क्रैक किया जाता है, ये मैं आपको बताऊंगा। क्लियर? अब यूनिट नंबर पांच की बात करना चाहता हूँ दोस्तों। यूनिट नंबर पांच इसको मैं थोड़ा पहले लूंगा। इस यूनिट नंबर पांच को लेने का कारण बताता हूं दोस्तों। अभी मई के महीने में दोस्तों बच्चे मेरे को बहुत कमेंट करते हैं, सर इन्वेस्टिगेटर के लिए आप स्टेटिक्स को नहीं करा रहे, तो इसमें स्टेटिक्स का पोर्शन आएगा दोस्तों। यानी बात करूं व्यावसायिक सांख्यिकी के बारे में बात करूंगा दोस्तों, व्यावसायिक बिजनेस स्टेटिक्स के बारे में बात करूंगा, व्यावसायिक सांख्यिकी के बारे में कि बिजनेस स्टैटिस्टिक्स, व्यावसायिक सांख्यिकी के बारे में यहाँ पर चर्चा की जाएगी। क्लियर दोस्तों, व्यावसायिक सांख्यिकी के बारे में बात करूंगा। इसके अंदर दोस्तों बहुत बड़ी, ये स्टैटिस्टिक्स सिंपल नहीं, बहुत बड़ी स्टैटिस्टिक्स। इसमें दोस्तों केंद्रीय प्रवृत्ति के माप, सह संबंध, सूचकांक, अपकिरण के माप, रिग्रेशन, इसके अलावा कोरिलेशंस, टाइम सीरीज, इसके अलावा प्रोबेबिलिटी, इसके अलावा सैम्पलिंग, हाइपोथेसिस, ऐसे बहुत से टॉपिक्स हैं जिनके बारे में मैं चर्चा कर लूँगा। क्लियर? तो ये आपका यूनिट नंबर पाँच रहेगी। दोस्तों इन पांचों यूनिट्स में से कम से कम पचास क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं, जिसमें पहला टॉपिक व्यावसायिक वातावरण एवं अंतर्राष्ट्रीय व्यवसाय, इंटरनेशनल बिजनेस से संबंधित है। दूसरा टॉपिक लेखांकन एवं अंकेक्षण समय यानी अकाउंटिंग एवं ऑडिटिंग से संबंधित है दोस्तों, ये भी मैं शुरू करूंगा। एक एक यूनिट को कंप्लीट कराता जाऊंगा। व्यावसायिक अर्थशास्त्र से संबंधित है, व्यावसायिक वित्त से संबंधित है और व्यावसायिक सांख्यिकी से संबंधित है। क्लियर में? तो फिर बात आती है यूनिट नंबर छह दोस्तों। यूनिट नंबर छह जो आती है वो किसके बारे में वो देख लीजिए। यूनिट नंबर छह मित्रों वो रहती है आपकी यूनिट नंबर छह व्यावसायिक प्रबंधन एवं मानव संसाधन मानव संसाधन प्रबंधन। दोस्तों यूनिट नंबर जो छह है मित्रों आपकी, यूनिट नंबर छह मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ, वो है आपकी व्यावसायिक प्रबंधन से।
यानी व्यवसाय बिजनेस मैनेजमेंट से संबंधित यूनिट है। बिजनेस मैनेजमेंट से संबंधित ये यूनिट है एवं ये एचआरएम ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट मानव संसाधन प्रबंधन से संबंधित है। इसमें दोस्तों भर्ती क्या होती है, चयन क्या होता है, प्रशिक्षण क्या होता है और विकास क्या होता है, ये बताऊंगा आपको। दोस्तों जब से जब भी एक टॉपिक आता है एचआरएम ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट मानव संसाधन प्रबंधन की जब बात की जाती है, मानव संसाधन प्रबंधन में चार टॉपिकों पर चर्चा की जाती है। पहले तो ये बताया जाए कि मानव संसाधन नियोजन क्या है, ह्यूमन रिसोर्सेज प्लानिंग्स क्या होती है। फिर मानव संसाधन नियोजन के अंतर्गत दोस्तों ये बताया जाता है भर्ती किसे कहते हैं, चयन किसे कहते हैं, प्रशिक्षण किसे कहते हैं और विकास किसे कहते हैं। ये तीन टॉपिक्स रहते हैं, इन चार टॉपिक्स के बारे में चर्चा की जाती है। ठीक है। <clears throat> तरुण गोचर जी कह रहे थे कि महिलाएं बाल अपराध। दोस्तों मैं मानता हूं, अब आप मैं एक बात आपको क्लियर कर दूं, ये सब मेरे को पता है कि मित्रों आप मेरे से आप बहुत से आशाएं रखोगे। अब दोस्तों मैं अकेला हूं, अकेला होने के बाद मैं टॉपिक बहुत सारे पढ़ाता हूं, Commerce पढ़ाता हूं, ऐसे कम से कम 18-20 सब्जेक्ट में पढ़ाता हूं। इसलिए दोस्तों आप लोग प्लीज़ रिक्वेस्ट है, ये जो चैनल है इस चैनल पे केवल वही विद्यार्थी आए जिनको Commerce की तैयारी करनी है। बाकी रीट की तैयारी मैं दोस्तों कल से या परसों से शुरू करा दूंगा, वो कौन से चैनल पर मैं बता दूंगा। तो दोस्तों प्लीज़ मेरे को ये कमेंट्स करके आप परेशान, तरुण जी आप बहुत अच्छे इंसान हो, आप कहना चाह रहे हो कि महिला बाल अपराध का टॉपिक अपलोड कराओ। मैं तरुण जी आपसे कह देता हूँ, इस संडे को मैं आपसे वादा कर रहा हूँ, इस संडे को महिला एंड बाल अपराध का एक बहुत बड़ा वीडियो लेके आऊंगा। ये वादा आपसे रहा तरुण जी, इस संडे को महिला एवं बाल अपराध का लेकर आऊंगा। इसके लिए दोस्तों आपको इकोनॉमिक्स अपडेट के नाम से पेज पर देखना, वहां पे आपको पता पड़ जाएगा कि कब आएगा। तो इस संडे को दोस्तों, इस संडे को मैं महिला एवं बाल अपराध का टॉपिक आपके सामने लेकर आऊंगा, जिसमें आपको सारा टॉपिक जो है वो पूरा कवर करा दूंगा। ठीक है तरुण जी, तो अभी रात को जो आठ बजे क्लास चलेगी पर डे, वो Commerce को लेकर चलेगी। इसके बाद कोई भी आर्गुमेंट नहीं करना, केवल पढ़ना है और पढ़ाई पर ध्यान देना है। और वो विद्यार्थी जो Commerce की तैयारी करे वो लोग, क्लियर। मैं मानता हूँ दोस्तों Commerce के स्टूडेंट बहुत कम होते हैं, लाइव कम आएंगे, मेरे को पता है, कोई इशू नहीं है दोस्तों। ये चैनल केवल और केवल उन विद्यार्थियों के लिए जिनको Commerce के अंदर net में जो प्रॉब्लम्स आती है उस प्रॉब्लम का समाधान करना इस चैनल का यही उद्देश्य है। क्लियर मित्रों। आगे उसके बाद मैं बात करूंगा यूनिट नंबर सात। सबसे पहले सिलेबस को समझ लीजिए दोस्तों, कैसे कैसे अपन पढ़ेंगे, कितनी कॉपी आपको मेंटेन करनी है, सब कुछ मैं आपको बता दूंगा। सारी कॉपियां कैसे मेंटेन करनी है मैं बता दूंगा। दोस्तों यूनिट नंबर सात की जब बात करता हूँ, यूनिट नंबर सात बड़ी इंपॉर्टेंट है। यूनिट नंबर सात में आती है बैंकिंग को लेकर, बैंकिंग और वित्तीय संस्थाएं जो होती है दोस्तों, अपनी बैंकिंग प्रणाली एवं वित्तीय संस्थाओं के बारे में, बैंकिंग प्रणाली एवं वित्तीय संस्थाएं, बैंकिंग प्रणाली एवं वित्तीय संस्थाएं जो है उनके लिए, ओके, ये यूनिट नंबर आपके सात रहेगी। क्लियर दोस्तों। फिर आता है यूनिट नंबर आठ। दोस्तों यूनिट नंबर आठ के बारे में बताना चाहूंगा। यूनिट नंबर आठ, यूनिट नंबर आठ, यूनिट नंबर आठ की मैं बात करना चाहूंगा तो यूनिट नंबर आठ के अंदर, यूनिट नंबर आठ के अंदर आता है दोस्तों विपणन प्रबंधन। क्या आता है? विपणन प्रबंधन, यानी मार्केटिंग मैनेज प्रबंधन की बात करते हैं, विपणन प्रबंधन की बात आती है। क्लियर। किसी भी सिलेबस को शुरू करने से पहले मित्रों एक बात हमेशा रखना, जैसे अपन टीचिंग मेथड पढ़ते हैं ना, तो टीचिंग मेथड का एक नियम होता है कि किसी भी अध्यापक को कोई भी चीज़ पढ़ानी हो ना, तो सबसे पहले उसके बारे में पूरी रूपरेखा, उसकी व्यूह रचना बना ले। तो जितने भी स्टूडेंट मेरे को देख रहे हैं, पहले इसकी व्यूह रचना समझ लीजिए आप लोग। <clears throat> पंकज शर्मा कहना कि Commerce की मेरिट कितनी जाएगी। Commerce की मेरिट के लिए मैं दोस्तों अभी बात नहीं करूंगा, इस बारे में कोई चर्चा नहीं करूंगा। क्लियर? जब तक आरपीएससी के आंसर की नहीं आती, आंसर की जब तक नहीं आती तब तक कोई चर्चा नहीं की जाएगी। ठीक है पंकज जी, आप केवल ध्यान दीजिए। Commerce वालों बच्चों का पेपर अच्छा गया इसलिए कट ऑफ थोड़ी ऊपर जाएगी, इसलिए थोड़ा ध्यान रखना। आगे दोस्तों यूनिट नंबर आठ कंप्लीट, फिर यूनिट नंबर नौ के बारे में थोड़ा साइड में लिख देता हूँ दोस्तों। यूनिट नंबर नौ को लेकर यहाँ पर लिख देता हूँ यूनिट नंबर नौ। यूनिट नंबर नौ आपको बताना चाहूँगा यूनिट नंबर नौ क्या कहती है, इसके बारे में बात करता हूँ दोस्तों। यूनिट नंबर नौ के बारे में बात करता हूँ, ये आते हैं व्यवसाय के कानूनी पहलू के बारे में। ये आता बड़ी इंपॉर्टेंट, बड़ी प्यारी यूनिट है, व्यवसाय के कानूनी पहलू, यानी किसी भी व्यवसाय से संबंधित जो कानून है, जैसे कंपनी अधिनियम 2013 दोस्तों, यहाँ पर कानूनी पहलू से मतलब बताता हूँ दोस्तों। इसका मतलब है कि व्यवसाय को शुरू करने के लिए क्या-क्या कानून है। जैसे मतलब कंपनी अधिनियम 2013 है, कारखाना अधिनियम 1948 है, आयकर अधिनियम 1961 है, ऐसे बहुत से कानून है दोस्तों। व्यवसाय के कानूनी पहलू, यानी व्यवसाय को स्टार्ट करने से लेकर व्यवसाय को खत्म करने तक के क्या-क्या कानूनी पहलू है। इसके अलावा व्यवसाय की शुरुआत कैसे होती है, व्यवसाय को शुरू करने के लिए मतलब रजिस्ट्रेशन कैसे करना पड़ता है, किन किन व्यवसायों का रजिस्ट्रेशन करना पड़ता है, उसके लिए कहां पर रजिस्ट्रेशन होगा, उसके लिए कौन सा कानून है, उसके लिए क्या फॉर्म भरा जाता है, इसके बारे में पूरी बातें आपको बताऊंगा कि एक व्यक्ति जब अपना बिजनेस शुरू करता है तो बिजनेस शुरू करते समय उसको किन किन बातों को ध्यान में रखना होता है, उसके कौन कौन से legal पहलू है, legal इश्यूज है, उनके बारे में चर्चा की जाती है दोस्तों। यानी कानूनी पहलू के बारे में चर्चा मैं आपके सामने करूंगा यूनिट नंबर नौ के अंदर। फिर मैं बात करता हूँ यूनिट नंबर दस को लेकर दोस्तों। यूनिट नंबर दस को लेकर मैं यहाँ पर बात करना चाहूंगा। यूनिट नंबर दस, यूनिट नंबर दस के बारे में बात करूँ, यह है आयकर और निगम कर के बारे में। या दोस्तों मैं इसको ये लिखता हूँ यूनिट नंबर दस और टैक्सेशन के बारे में। किसके बारे में? टैक्सेशन के बारे में, यानी कर प्रणाली के बारे में, टैक्स को लेकर बात की गई है। तो इस प्रकार से दोस्तों टोटल मिला के दस यूनिट है, जहां से आपके एग्जाम में कितने क्वेश्चन बनेंगे दोस्तों, सौ क्वेश्चंस आपके रहेंगे। प्रत्येक क्वेश्चन दो नंबर का रहेगा, दो सौ नंबर का पेपर रहेगा और इस प्रकार से एक Commerce की पूरी सिक्वेंसली तैयारी आपकी होती जाएगी। क्लियर मित्रों? यानी Commerce की सारी की सारी तैयारी आपकी ऑटोमेटिकली हो जाएगी। सबसे पहले जितने भी विद्यार्थी मेरे को लाइव देख रहे हैं, जो Commerce ग्रेड फर्स्ट की तैयारी कर रहे हैं, सॉरी ठीक है, ग्रेड फर्स्ट की तैयारी कर रहे हैं, या दोस्तों जो आपके मतलब net की तैयारी करना चाह रहे हैं, net का फॉर्म जिन्होंने लगाया दोस्तों, net का फॉर्म नहीं लगाया तो लगा लीजिए, आपको सारी तैयारी मैं कराता रहूंगा। तो इस प्रकार से ये कहना चाह रहा था कि यूनिट अपने टोटल मिला के दस यूनिट्स रहती है जिनके बारे में अपने को टॉपिक देखना होता है। अब इसमें से सबसे इंपॉर्टेंट बात आती है कि कौन से यूनिट में कितने क्वेश्चन बनते हैं, कैसे क्वेश्चन बनते हैं। यहाँ पर दोस्तों सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट थी व्यावसायिक सांख्यिकी टॉपिक, ये बहुत टिपिकल पोर्शन रहता है, यहाँ से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बहुत से बनते रहते हैं एग्जाम में। एक तो ये ध्यान रखना दोस्तों, टैक्स में से दस क्वेश्चन आपके आते हैं टैक्सेशन, जिसमें आयकर भी आता है, जीएसटी भी आएगा, इसके अलावा निगम कर भी आएगा दोस्तों। इनकम टैक्स एक्ट 1961 से संबंधित क्वेश्चन बनेंगे, आयकर अधिनियम उन्नीस सौ इकसठ के मेन मेन पहलुओं के बारे में बात की जाएगी, उसके बाद जीएसटी के बारे में, निगम कर के बारे में बात की जाए तो ये भी बड़ी इंपॉर्टेंट मानी जाती है। साथ ही मैं बताना चाहूंगा दोस्तों, एक बड़ी इंपॉर्टेंट है विपणन, मार्केटिंग को भी लेकर बड़ा क्वेश्चन आता है कि मार्केटिंग क्या होती है, मार्केटिंग की कौन कौन सी, फिलिप कॉटलर की परिभाषा क्या होती है। जब जब भी मार्केटिंग का नाम आता है तो फिलिप कॉटलर का और जेकब मैकार्थी का नाम आता है। ये मैं आपको बता दूं दोस्तों, फिलिप कॉटलर का नाम इसलिए आता है क्योंकि मार्केटिंग की परिभाषा देने वाला कौन था, फिलिप कॉटलर। और जेकब मैकार्थी ने, जेकब मैकार्थी ने मार्केटिंग के विपणन के चार तत्व बताए थे, जिसमें होता है प्रोडक्ट, प्राइस, पैलेस और प्रमोशन। ये चार तत्व बताने वाला व्यक्ति कौन था, जेकब मैकार्थी। क्लियर में तो, तो यहाँ से भी बड़े इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं। और सबसे बड़ी बात है दोस्तों, व्यावसायिक अर्थशास्त्र से भी क्वेश्चन बनते हैं। ये तीन यूनिट, चार यूनिट ऐसी है जहां पे बहुत, ऑलमोस्ट बहुत से क्वेश्चन बनते हैं दोस्तों, बहुत से टॉपिक्स आते हैं, बहुत से क्वेश्चन रहते हैं जिनके बारे में अपन यहाँ पर चर्चा करने वाले हैं। क्लियर मित्रों, सबसे पहली बात तो ये। अब देखिए, अब आपके सामने अपन प्लानिंग करते हैं। आज से प्लानिंग मैं बता चुका, Commerce वाले तैयारी कर रहे हैं, Commerce वाले मेरे से जुड़े रहना है। रात को आठ से नौ लगभग दोस्तों चालीस मिनट की या पैंतालीस मिनट की क्लास डेली रहेगी। कॉपी मेंटेन करना है, कुछ मैं आपको पीडीएफ के माध्यम से प्रोवाइड कराता रहूँगा, कुछ आपको पढ़ाता रहूँगा, क्वेश्चन सोल्व कराता रहूँगा। और दोस्तों परसों से मैं रीट के पर्यावरण कराता रहूँगा और संडे के दिन मैं आपका महिला बाल अपराध वाला टॉपिक पूरा करा दूंगा। महिला बाल अपराध वाला जो इंपॉर्टेंट है पूरा महिला बाल अपराध आपको छः घंटे के अंदर पूरा कंप्लीट पढ़ा दूंगा। क्लियर मित्रों, एक तो ये बात सुनना क्लियर। तो अभी अपन आज के लिए तो इतना ही था दोस्तों। सर जून तक कोर्स कंप्लीट हो जाएगा क्या? काजल गर्ग जी मैं आपको कहना चाहूँगा जून तक कोर्स कंप्लीट नहीं होगा। मैं ऐसा कोई कमेंटमेंट नहीं करूंगा मित्रों कि जून तक कोर्स कंप्लीट नहीं होगा। आप भी समझते हो दोस्तों, टोटल दस यूनिट्स है। ये दस यूनिट नहीं है दोस्तों, ये दस किताबें हैं। ये देखिए, ये दस यूनिट नहीं है, दस किताबें हैं। तो आप भी समझते हो दोस्तों, दस किताबों को करने के लिए कम से कम दोस्तों छः महीने या सात महीने की आवश्यकता होती है। तो जून तक कोर्स कंप्लीट नहीं होगा, मैं पहले क्लियर कर दूं। तो जो भी विद्यार्थी है जून तक मैं एक कोशिश करूंगा दोस्तों, जून तक मैं लगभग सिक्सटी परसेंट कोर्स कवर करा दूंगा दोस्तों, ये मैं वादा कर सकता हूँ। सिक्सटी परसेंट या मेन मेन जो टॉपिक्स रहते हैं इनकी क्वेश्चन सीरीज के माध्यम से आपको कंप्लीट करा दूंगा। लेकिन दोस्तों लगभग अक्टूबर सितंबर तक कोर्स आएगा, सितंबर या अगस्त तक, अगस्त सितंबर तक कोर्स आएगा दोस्तों, सितंबर तक कंप्लीट होगा। क्योंकि दोस्तों छः महीने का टाइम अपने को चाहिए होता है, मार्च अप्रैल मई जून जुलाई अगस्त दोस्तों छः महीने का कोर्स होता है पूरा, छः महीने के कोर्स की जरूरत होती है दोस्तों। तो इसलिए मैं आपको कहना चाहूँगा जून तक कोर्स नहीं होगा काजल, कागल मैंने काजल जी, तो जून तक नहीं होगा। तो आप देखिए जून तक मैं कोशिश करूँगा दोस्तों सिक्सटी परसेंट करा दूंगा और कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सीरीज लाकर आपको कंप्लीट करा दूंगा। और कोई क्वेश्चन अभी आज कोई किसी को कोई क्वेश्चन पूछना पूछ सकता है मित्रों, कोई भी डाउट है डाउट क्लियर कर लो, फटाफट डाउट क्लियर कर लो, जितना शेयर हो उतना शेयर कर दीजिए। और मेरे से कोई भी चीज़ पूछना है वो पूछ सकता है। क्लियर। आज अपन केवल मैं आपको सिलेबस के बारे में और प्लानिंग्स के बारे में बात करूंगा और जो कमिटमेंट जो कर दूंगा दोस्तों वो कमिटमेंट पूरा रहेगा, ये आप ध्यान रखना। कमिटमेंट जो कर दिया वो पूरा रहेगा, उसमें कोई दिक्कत नहीं होगी, आपको पूरा कंप्लीट कोर्स कराया जाएगा। ये मेरी वादा आपसे, ये मेरा आपका वादा रहेगा। क्लियर। बताइए फटाफट बताइए दोस्तों, फटाफट बताइए, फास्ट क्लिक। किसी को भी डाउट हो, ये Commerce का कोर्स है, आज पहली बार मैं Commerce लाइव पढ़ाऊंगा दोस्तों। Commerce मैंने आज तक ऑनलाइन कभी नहीं पढ़ाया दोस्तों, ऑनलाइन मैंने Commerce कभी नहीं पढ़ाया, अब आपको ऑनलाइन Commerce पढ़ाऊंगा, ठीक है। विक्की कुमार जी मैं बीकॉम में हूँ, विक्की कुमार जी का मैं बीकॉम में, हाँ कोई दिक्कत नहीं बीकॉम। विक्की जी बीकॉम अगर आपका फाइनल है तो कोई दिक्कत नहीं है। आपका इसमें नियम होता है कि आप net क्लियर करने के दो साल के अंतर्गत आपको पीजी कंप्लीट करनी होती है। विक्की जी अगर आपका बीकॉम फाइनल है तो net का एग्जाम आप दे सकते हो, लेकिन दोस्तों ये नियम है कि रिजल्ट आने के दो साल के अंतर्गत आपको पीजी कंप्लीट करनी होगी। क्लियर।
राम राम ज्योति जी कहना चाह रही है फर्स्ट, बिल्कुल दोस्तों ये ग्रेड फर्स्ट के लिए भी काम आएगा, ये commerce में ग्रेड फर्स्ट के लिए भी काम आएगा। ग्रेड फर्स्ट में सारे टॉपिक यही है दोस्तों, लगभग 80% कोर्स यही है। क्लियर तो आएगा। डेली करंट अफेयर करा दीजिए दोस्तों। संतोष जी करंट अफेयर्स अपने डेली क्लास चलती है, अंकित अवस्थी सर लेते हैं, तो इसलिए कोई नहीं दोस्तों। बलबीर जी कहना चाह रहा है कि net की ऑफलाइन क्लास कहाँ होगी? बलबीर जी net की ऑफलाइन क्लास नहीं होगी, मैं आपसे कोई बात, net की कोई ऑफलाइन क्लास नहीं होगी, आप मस्त रहो ना दोस्तों। मैं बता दिया ना आपको कि net की आपको ऑनलाइन क्लास मिल जाएगी, आपको पूरा net पढ़ा दूंगा, खत्म। फिर आपको ऑफलाइन की आवश्यकता क्यों, क्यों पैसे खर्च करो बिना मतलब, पैसे खर्च करने की आवश्यकता कहाँ हो रही है आप लोगों को, ये बताइए मेरे को। जब आपको मैं पूरा कोर्स करा रहा हूँ, पूरी बातें बता रहा हूँ, जो कमिटमेंट मैं कर दिया वो पूरा करा दूंगा, बट डेट्स ऑल पर पैसों की आवश्यकता, पैसे बिना मतलब वेस्ट करने की आवश्यकता क्या है? और आपको ऐसा माहौल में लाऊंगा जिसमें आपको ऑनलाइन जो होगा वो ऐसा लगे जब आप ऑफलाइन में हो। आप कॉपी में पहले सिलेबस को नोट कर लो, एक एक बिंदु को नोट कर लो। मैं हर एक टॉपिक को शुरू करने से उसका पूरा थीम बताऊंगा कि कौन से टॉपिक में किन किन बिंदुओं पर चर्चा करनी है, कैसे कैसे याद करना है, ये सब आपको बताता जाऊंगा। क्लियर? संतोष जी कहना सर आपसे निवेदन है कि current affair daily Telegram channel पर डाल दीजिए, कुछ महत्वपूर्ण टॉपिक सर डाल दीजिए। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, मैं संतोष जी डालता हूँ, डेली टेलीग्राम में डालता हूँ दोस्तों, टेलीग्राम पे डालता हूँ। जीके मुकेश पंचोली सर टेलीग्राम पे मैं डालता रहता हूँ, जीके मुकेश पंचोली सर टेलीग्राम उसमें डालता रहता हूँ। संतोष जी आप देख सकते हो, और इकोनॉमिक्स अपडेट्स के पेज पर भी मैं डालता रहता हूँ। और बताइए फटाफट, आजकल बातें कर लीजिए दोस्तों, बातें मतलब पूछ लीजिए, कोई डाउट है, कोई चीज़ पूछने वो बता मेरे को पूछ लीजिए। सवाई सिंह जी अब मजा आएगा, ठीक है सवाई सिंह थैंक यू. बिल्कुल दोस्तों मजा आएगा, commerce वालों को तो टेंशन खत्म है, commerce वालों को टेंशन लेने की आवश्यकता ही नहीं है। Commerce वालों का कंप्लीट कोर्स होगा, कंप्लीट मतलब कंप्लीट। अब बस छः महीने कंटिन्यू आपको एक एक घंटा डेली पढ़ना है, क्लियर? बिल्कुल दोस्तों मैं बता दूं, देखिए दोस्तों एक तो आप लोग पता है कि मेरा टेलीग्राम है, टेलीग्राम कौन सा, GK Mukesh Pancholi sir, GK Mukesh Pancholi sir के नाम से टेलीग्राम है। टेलीग्राम को आप ज्वाइन कीजिए, वहां मैं डेली करंट अफेयर डालता हूं। साथ ही साथ दोस्तों इकोनॉमिक्स अपडेट्स के नाम से मेरा फेसबुक पेज है, उसको लाइक कीजिए, वहां पर मैं डालता रहता हूं। तो इकोनॉमिक्स अपडेट के पेज पर और टेलीग्राम ऐप पर, टेलीग्राम पर मैं दोस्तों कंटेंट डालता रहता हूँ, ये सारा कंटेंट भी वहां डलता रहेगा दोस्तों, उसकी पीडीएफ डलती रहेगी। राणा गोदावरी के सर आरपीएससी फर्स्ट ग्रेड के पेपर में सॉल्यूशन, दोस्तों commerce का पेपर भी सोल्व करा दूंगा, क्लियर। अब कोई दिक्कत नहीं, अब आज से ऑनलाइन है, आज से दोस्तों ऑनलाइन आ चुका हूं तो आज को कंप्लीट करा दूंगा। और बताइए प्लीज मित्रों, मैंने आपको पहले कह दिया, आप लोग पढ़ने का तरीका देखिए। सबसे पहले आप लोग, अब मैंने क्या करा कि आपको ग्रेड फर्स्ट, ये ये जो अब मैं तैयारी कराऊंगा डेली आठ से नौ क्लास रहेगी, वो केवल commerce को लेकर रहेगी। तो आप लोग जो मेरे से जुड़े हुए हैं ना, commerce के विद्यार्थी जुड़ने हैं, commerce के विद्यार्थी जुड़ना है, commerce के लिए net का पेपर और ग्रेड फर्स्ट की तैयारी मैं ऑनलाइन यहाँ पे कराता रहूंगा, क्लियर। हाँ सुरेंद्र जी बहुत दिनों बाद ऑनलाइन, बिल्कुल अब लाइव, अब ऑनलाइन रहेंगे अपने, बिल्कुल दोस्तों ऑफलाइन भी पढ़ाएंगे दोस्तों, वो अलग मैटर है। आप प्लीज ऑफलाइन की बात, अभी ऑफलाइन पढ़ाएंगे, जरूर पढ़ाएंगे, क्लियर दोस्तों। और बताइए चलिए दोस्तों, तो आप सिलेबस नोट कर लीजिए। तो आज के लिए मैं विदा लेता हूं दोस्तों। कल मैं आपके सामने आठ बजे प्रस्तुत होता हूं और आठ से लेकर साढ़े आठ तक, मैं साढ़े आठ तक या पौने नौ बजे तक आपका कोर्स कराता हूं। तो आज के लिए मैं इतना कराता हूं। कल से अपन शुरू करेंगे टॉपिक वाइज। दोस्तों कल से सबसे पहले अपन शुरू करेंगे टॉपिक नंबर सात से। अपन बात करेंगे बैंकिंग और वित्तीय संस्थाओं के बारे में बात करेंगे दोस्तों। तो हर एक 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 यूनिट को पढ़ेंगे। जब एक एक यूनिट कंप्लीट हो जाएगी उसका मैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको कराऊंगा। हर एक यूनिट को कंप्लीट होने उसके सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कराऊंगा। तो दोस्तों कल के टॉपिक के बारे में बात करेंगे। कल अपन पढ़ेंगे बैंकिंग एंड वित्तीय संस्थाओं के बारे में। आप दोस्तों अपनी करीबन चार सौ पाँच सौ पेज की कॉपी बना लीजिए सारे टॉपिक को लिखने के लिए। कल अपन बैंकिंग और वित्तीय संस्थाओं के बारे में बात करेंगे। जैसे टॉपिक पूरा हो जाएगा मैं इसकी एक पीडीएफ के माध्यम से क्वेश्चन, एक क्वेश्चन सीरीज लेके आऊंगा, वो कंप्लीट कराऊंगा। क्लियर? तो दोस्तों आज के लिए मैं विदा लेता हूँ। हाँ क्लियर दोस्तों? चलो दोस्तों ठीक है, तो आज के लिए मैं विदा लेता हूं दोस्तों। धन्यवाद, thank you, bye bye, thank you.